Hey friends, welcome to my channel Manarama Beauty and Vlogs. And friends, मैं आ चुकी हूँ अपने एक और वीडियो के साथ आप लोगों के सामने। और अगर आज आप लोग मुझे पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन हिट कर दो अपडेट्स के लिए। एंड आज मैं क्या बना रही हूँ वीडियो, किस चीज़ पर, वैसे आप लोगों को याद होगा मैंने एक पोल डाला था कुछ टाइम पहले कि मैं फूड ब्लॉग दूँ या फिर मेकअप एंड home tour. तो आप लोगों ने home tour video चूज़ किया था, लेकिन उस बीच में मैं थोड़ी सी बिजी रह गई तो मैं वीडियो नहीं बना पाई थी। लेकिन I promise to you, अभी मैं आज से एक्टिव रहूँगी यूट्यूब पर। तो आज मैं अपना home tour video बना रही हूँ। तो चलो मैं आप लोगों का अपना home tour video दिखाती हूँ, मेरा घर कैसा है। So yeah, without further delay let's start the video. So friends, ये हमारा घर और जो सामने दिख रहे हो ये हमारा एंट्री गेट है। और हमारे घर के साइड में आपको ये ब्लू कलर की कार मिलेगी। एंड चलो हम एंटर करते हैं अंदर। और अंदर एक बाइक है और एक स्कूटी भी है, वो बाहर था। हाँ, ये है हमारा तुलसी का पौधा। अभी हम अंदर चलते हैं।
मैं आपको गेम दिखाना चाहती हूँ फोन में पहले से।
अच्छा अवनी, आज हम सबको हमारा घर दिखाएंगे ना, तो चलो घर दिखाओ।
ये रहेगा।
चलो चलो हम अंदर चलते हैं।
और ये देखिए हमारा।
सो हम घर एंटर कर चुके हैं। सो कहाँ से स्टार्ट करें, अवनी के साइकिल से स्टार्ट करते हैं। तो एंटर करते ही आपको सामने एक साइकिल मिलेगा जो कि है अवनी का। एंड यहाँ एक दूसरी साइड में इन्वर्टर और इधर है हमारा टीवी, उसके नीचे शोकेस और कुछ फोटोज़।
हे गाइस
और हाँ, अवनी का सबसे फेवरेट टॉय ये है, ये है अवनी का फेवरेट टॉय। वैसे ये कौन है? ये है डैड। और डैड के साथ कौन है ये? ये है छोटू, अक्षय है ये मेरा सबसे छोटा भाई। ये उसके बचपन की तस्वीर है। और ये है अभी रिसेंट कुछ टाइम पहले का। एंड इधर देख सकते हो शोकेस और इधर हमारा फर्नीचर। और फर्नीचर के पीछे जो टेडीज देख रहे हो ये सब कुछ अवनी का है। और इस साइड में, राइट साइड में एंटर करते ही आपको एक बेड मिलेगा। और इधर है हमारी खिड़की, यहाँ पर हमारा कूलर लगा हुआ है। तो अभी जैसे कि विंटर ख़त्म होकर गर्मी आ रही है तो इसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी। और यहाँ पर अवनी की कुछ फ़ोटोज़ हैं।
और ये हमने सजाने के लिए लाइट्स लगाए हैं। रात को ये जब बंद करके सारी लाइट्स बंद करके इसे लगाते हैं, बहुत अच्छा लगता है रूम। ये मम्मी पापा की फ़ोटो। और चलो मैं आपको ये लाइट्स दिखाती हूँ, बहुत अच्छी लगती हैं। तो देख सकते हो कितनी प्यारी लग रही है रूम अभी। तो रात को हम कभी कभी ऐसा करते हैं, लाइट्स सारे बंद करने के बाद इस साइड का एरिया, लुक एट this, मुझे बहुत अच्छा लगता है ऐसे। वैसे डेकोरेशन करना, घर को सजाना मुझे बहुत पसंद है, गार्डनिंग मुझे बहुत पसंद है। वैसे यहाँ पर बाहर जगह तो है नहीं गार्डन बनाने के लिए, तो घर ही सजाते रहती हूँ मैं, मुझे अच्छा लगता है। एंड लाइट ऑन कर देते हैं। और उसके ही ठीक नीचे हमारा है एक्वेरियम। 3 ही फ़िश है हमारा अभी फ़िलहाल तो, और बड़े बड़े हो गए हैं और थोड़ा सा गंदा भी है क्योंकि भाई को टाइम नहीं होता है साफ़ करने के लिए, और वही इसे साफ़ करता है। और यहाँ पर जो टॉय है इसमें एक पांडा है, और ये अवनी का बहुत फेवरेट है, ये पांडा अवनी को बहुत पसंद है, वही लेकर आई थी इसे। और यहाँ पर बैडमिंटन वगैरह है, भाई वो सब खेलते हैं रात को। इधर वॉच है, यहाँ पर एक और फ़ोटो है छोटू का, और इस वॉल में 2 फ़ोटो है, हमने ज़्यादा फ़ोटो वोटो नहीं लगाया है। और उधर भी एक फ़ोटो है, ये एक है, ये मुझे बहुत पसंद है। एक बार हम मार्केट गए थे तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा। मुझे आर्ट वगैरह का भी बहुत शौक़ है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो इसको हम लेकर आए थे, I think पूजा के टाइम पे लाए थे इसे। तो that's it, ये है हमारा फ्रंट का रूम और ये कुछ इसी तरह का है। मैं आपको एक बार सब एक साथ दिखाती हूँ। तो अभी हम चलते हैं हमारे सेकंड रूम पे, यहाँ पर, और ये है हमारा सेकंड रूम। यहाँ पर है अवनी और दी, इनका फ़ोटो। इस जैसे एंटर करते हैं राइट साइड वॉल में अवनी का है, दी का है, और इधर एक फ़ोटो है, इधर है, ये भी खिड़की है। और इस बेड पर अवनी, मैं और दी, हम तीनों सोते हैं। और उसके साइड में एक अलमारी है, और इधर है हमारा ड्रेसिंग टेबल। तो हम जो भी प्रोडक्ट यूज़ करते हैं वो सब हमने यहाँ पर सेट कर लिया है। ज़्यादातर हम बाहर नहीं रखते हैं, अंदर में ही रखते हैं, क्योंकि अपनी सब कुछ ख़राब कर देती है। तो हमारी चीज़ें यहाँ पर रहती है। और क्लाइंट वगैरह भी आते रहते हैं, लेकिन उनका यूज़ करने का सारा सामान हमने अंदर में रखा हुआ है, क्योंकि अपनी सब ख़राब कर देती है। तो ये है हमारा ड्रेसिंग टेबल। और ये रूम बस इतना ही है, ये रूम इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, नॉर्मल सा इतना ही है। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट रूम में।
तो ये है थर्ड रूम। इस बेड पर मम्मी और छोटू ये दोनों सोते हैं और वहाँ पर है लैपटॉप टेबल और ये मेरा लाइट है, इसमें मैं बनाती हूँ अपना वीडियो। ये मेरे भाई को बर्थडे पर मिला था, इसे तो आप लोगों ने देखा है उसके बर्थडे वीडियो पे। तो इस रूम में इतना कुछ खास नहीं है, बहुत ही छोटा सा रूम है दोनों ही। और इधर कूलर है। तो बस इस रूम में इतना ही। अब नेक्स्ट रूम में चलते हैं। तो ये है हमारा नेक्स्ट रूम। पहले तो मैं फ़ैन बंद करती हूँ क्योंकि आप लोगों को मेरा साउंड नहीं आएगा। और इस रूम में सबसे पहले मैं दिखाऊंगी हमारा मंदिर। ये हमारा मंदिर है छोटा सा। और इस साइड में मेरे ग्रैंड पापा एंड ग्रैंड मम्मी की फ़ोटो है। और यहाँ पर मेरा सिलाई मशीन है जो कि फ़िलहाल तो ख़राब हुआ पड़ा है। और ये उस रूम का कूलर है। एंड इधर एक और अलमारी है, यहाँ इसमें दोनों भाई और पापा का सारा सामान इसमें रहता है। इधर है एक मिरर एंड यहाँ पे एक बेसिन है। और ये अपने का छोटू सा चेयर। और इस साइड में हमारा ये जो अलमारी है इसमें हम कपड़ा रखते हैं सब। और ये एक टीवी है यहाँ पर एंड उसके साइड में फ्रिज और ऊपर है हमारा स्टीमर मशीन। तो ये रूम थोड़ा सा बड़ा है बाकी दोनों रूम से। तो ये इतना है। अभी चलो मैं आपको अपना किचन दिखाती हूँ, वो है लास्ट। तो ये है हमारा किचन और ये है वो जगह जहाँ मैं बर्तन धोती हूँ। और मैंने आज बर्तन नहीं धोया है तो वो वैसा है, मैं वीडियो बनाने के बाद धो लूँगी। ओके, इधर एक वॉच मिलेगा और सामने है जो दिख रहा है बर्तन रखने वाला रैक इधर है, नीचे पानी वानी रखते हैं हम, ड्रम है इधर। और इस साइड में है प्लेटफॉर्म, मम्मी यहाँ पर खाना बनाती है जो कि अभी बन रहा है। और आज बना था इडली, सांभर चटनी तो मम्मी ने फ्रिज में डाल दिया है, चावल बन के तैयार है। यहाँ पर मम्मी की सब्ज़ी बन रही है, पता नहीं है मुझे क्या बन रहा है क्योंकि आज तो सैटरडे है, नॉनवेज नहीं बनने वाला है, पता नहीं क्या बन रहा है। इधर हमारा सारा राशन का सामान रहता है यहाँ पर और इस शोकेस में। एंड ऊपर जो है वो सारे कांच के बर्तन वहाँ पर रहते हैं। और ये सब कुछ मैं साफ़ करती हूँ, घर की सफाई कोई नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ मैं करती हूँ और मेरे डैड भी करते हैं मेरा हेल्प।
तो ये था हमारा किचन, और किचन के बाद आता है यहाँ पर ये हमारा बाथरूम, और बाथरूम के सामने ही है एक बड़ा वाला टैंक, ये वाला टैंक है और मोटर लगा हुआ है। तो that's it, यहाँ पर वीडियो को एंड करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा घर और I hope आप लोगों को मेरा home tour video पसंद आया हो। ये था एक मिडिल क्लास youtuber ka ghar। तो जैसे कि मैंने पोल में दिया था, तो फाइनली इतने दिन बाद मैंने उस पोल को कंप्लीट किया है आज अपना home tour video देकर। तो अब से मैं एक्टिव रहूँगी यूट्यूब पे, और आप लोग को कौन सा वीडियो नेक्स्ट देखना है मुझे आप कमेंट में जाकर बताना और मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। थोड़ा सा लेट हो सकता है बट मैं वीडियो ज़रूर दूंगी, तो कमेंट कीजिएगा और ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताना और मेरा घर कैसा लगा ये भी बताना। सो वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ एंड मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो के साथ और अवनी के साथ। Till then, bye and take care.